Hello friends, welcome to KD ka Funda. My name is Kamaldeep. तो आज जो आपके लिए टॉपिक है वो फिर से है आपका DI डाटा इंटरप्रिटेशन। तो जैसा कि हमने DI की सीरीज स्टार्ट करी है, तो आज इस सीरीज में हम डिस्कस करने वाले हैं आपके साथ एक Mains Level DI. कौन सी DI? एक Mains Level DI आज हम डिस्कस करने वाले हैं। और उसमें भी आपकी कौन सी DI है? रडार बेस्ड DI होती है। देखो ये DI बिल्कुल आसान होती है, लेकिन इसमें डाटा को जो निकालना है, डाटा को जो पढ़ना है, वो कंफ्यूजिंग होता है काफ़ी। अगर बच्चों को वो चीज़ समझ आ जाए कि डाटा इसमें क्या-क्या दिया हुआ है, तो आराम से आप इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले चलो देखते हैं कि इस DI में आपको क्या-क्या दिया हुआ है, फिर उसके अकॉर्डिंग क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, the graph shows the percentage of adult population of three different cities in three different months. Okay, तो आपके पास देखो तीन डिफरेंट सिटीज दे रखी हैं और तीन डिफरेंट मंथ्स दिए हुए हैं। क्लियर? मंथ्स कौन कौन से हैं? तो देखो ब्लू वाला जो है ना वो अक्टूबर को रिप्रेजेंट करेगा, रेड वाला नवंबर को, और ग्रीन वाला किसको रिप्रेजेंट करेगा? दिसंबर को। और तीन डिफरेंट सिटीज हैं, कौन कौन सी हैं? एक ये ए सिटी है, एक ये बी सिटी है, और एक कौन सी है? एक सी सिटी है। और इनमें ये जो दिया हुआ है, ये आपके पास जो भी यहाँ पे डाटा दिया हुआ है ये परसेंटेज में है, ध्यान रखिएगा। और परसेंटेज भी किसकी? एडल्ट पॉपुलेशन की। तो सबसे पहले एक टेबल मैं बना लेता हूँ जिससे आपको आसानी रहेगी डाटा पढ़ने में। ठीक है, तो यहाँ पे लिख लेते हैं ए, ये बी और ये सी। डन। यहाँ पे आपका, आपका अक्टूबर आ जाएगा, ये आपका नवंबर आ जाएगा देखिए, और यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा? दिसंबर आ जाएगा। डन। तो ये तीन आपके पास तीन सिटीज होगी एबीसी, और तीन आपके पास मंथ्स हो गए अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। अब हम बात करते हैं कि कौन सी सिटी में आ, कौन से मंथ में कितने परसेंट उसने एडल्ट पॉपुलेशन दी है। अब ए की बात करता हूँ, सबसे पहले इस पे बात करते हैं। देखो यहाँ से काउंट करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है, और इस पॉइंट से स्टार्ट करेंगे तो ये पॉइंट उसने जीरो लिखा हुआ है, ये जो पॉइंट होगा ये टेन होगा, ये ट्वेंटी है, ये थर्टी है, ये फोर्टी है, ये फिफ्टी, ये सिक्सटी, ये सेवेंटी और ये क्या है एटी। सेम वे में यहाँ पे भी हम काउंट करने वाले हैं। ठीक है जी। अब देखिए अगर आप ए की बात करते हो, ठीक है, ए में अब अक्टूबर, अक्टूबर कौन सा था? देखो ब्लू वाला था, तो ब्लू पे जाइए जरा, ब्लू क्या दिख रहा है आपको? यहाँ चालीस दिख रहा है ये, तो अक्टूबर कितना आ जाएगा? चालीस आ जाएगा। मतलब फोर्टी परसेंट जो है अक्टूबर में क्या थे? एडल्ट पॉपुलेशन थी। कौन सी सिटी में? ए में। वैसे ही अब नवंबर की बात करूं तो नवंबर आपका रेड वाला है ये, तो ये कितना है देखिए सिक्सटी के सामने, तो कितना बन गया? This one is sixty percent.
समझ आ रही है बात? अच्छा, अब एक ही बच गया ग्रीन वाला, ग्रीन है दिसंबर, और किसके सामने, 50 के सामने, तो ये आ गया आपका 50%। बात समझ आ गई? तो ये हमने ए का डाटा लिख लिया। अब बी की बात करूं तो बी में देखो ये नवंबर का है, नवंबर में ये कितना आएगा 70, तो इसको 70 लिख दिया आपने, 70%। अब ब्लू की बात करूं अक्टूबर था, अक्टूबर कितना हो गया तो ये 70, तो ये 60, तो ये कितना 50, तो अक्टूबर कितना आ गया देखो 50% आ गया। बात समझ आ रही है? दिसंबर की अगर बात करूं तो दिसंबर वाला आपका ये ग्रीन वाला है, ठीक है, दिसंबर वाला ग्रीन वाला है, तो 10 20 30 और ये कितना आ गया देखो 40, तो यहाँ पे 40% आप लिख सकते हो। समझ गए? तो सिर्फ काउंटिंग आपको करनी है। अब सी पे चलते हैं जरा, यहाँ पे देखिए अक्टूबर की बात करूं, अक्टूबर है तो 80 60 70 और ये कितना आएगा 60। ग्रीन की बात करूं मतलब दिसंबर की बात करूं तो सबसे ज्यादा है कितना देखो 80% एडल्ट पॉपुलेशन है, ठीक है, सी सिटी में, और कौन से में, दिसंबर में। डन। और अब एक बच गया आपके पास नवंबर, तो नवंबर कितना है देखिए यहाँ पे चेक करिए, तो बना 0 10 20 30 40, कितना बना 40%, तो 40 आपने यहाँ पे लिख लिया। सो I hope ये चीज़ आप लोगों को क्लियर हुई होगी, ठीक है, कि कैसे इस रडार को पढ़ना है। अगर ये चीज़ समझ आ गई है तो बस अब क्वेश्चंस में कुछ भी नहीं है, मतलब ये डाटा आपको दे रखा है एक्चुअली और इस क्वेश्चन में कुछ नहीं था। समझ गए बात? तो अगर ये डाटा पढ़ लिया तो क्वेश्चन सॉल्व करना काफ़ी ईजी हो जाएगा आप लोगों के लिए। कैसे ईजी होगा चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, फर्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या कह रहा है देखो, in city B the ratio of total population in the month of October, November and December is two ratio three ratio five. तो यहाँ पे ये अक्टूबर है, ये नवंबर है और ये दिसंबर। रेशियो दिया हुआ है देखो two is to three is to four और ये किस, sorry two is to three is to five, और किसका रेशियो है ये टोटल पॉपुलेशन का है। इसका मतलब टोटल कितना हो जाएगा यहाँ पे, तो अगर ऐड कर लीजिए 5 3 8 और 2 कितना बन गया, ये 10 बन जाएगा। डन। अब कहता है and the average population of total adults in the October, November and December is 1700। और ये बी सिटी की बात कर रहा है, आपको पता है देखो एवरेज की अगर मैं बात करता हूँ, एवरेज होता है सम डिवाइडेड बाय कितना नंबर, क्लियर। तो ये एवरेज आपको दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है ये 1700, क्लियर। कोई दिक्कत कोई शंका है इसमें?
अब समझिए इस बात को, पहले तो आपको एडल्ट निकालने पड़ेंगे, फिर तीनों का सम करना पड़ेगा और फिर तीन से डिवाइड करिए तब जाके तो आपकी एवरेज आएगी। तो सबसे पहले तो ये देख लीजिए बी सिटी में अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर में कितने कितने परसेंट जो थे एडल्ट थे। अब अक्टूबर की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे टू है, इसको मैं ना ट्वेंटी मान लेता हूँ, इसको थर्टी, इसको फिफ्टी, तो ये टोटल कितना हो जाएगा हंड्रेड। इससे होगा क्या देखना जरा। अब अक्टूबर में देखो बी की बात करें तो अक्टूबर में बी में कितने थे, एक मिनट पेन चेंज कर लेते हैं। तो देखिए जरा यहाँ पे कितने हैं फिफ्टी हैं, फिर कितने हैं नवंबर में सेवेंटी परसेंट और यहाँ कितने चालीस हैं। मतलब अक्टूबर में फिफ्टी परसेंट एडल्ट थे, नवंबर में सेवेंटी परसेंट थे और दिसंबर में कितने थे फोर्टी परसेंट। फटाफट क्या करिए, इसका आपको निकालना है फिफ्टी परसेंट, ठीक है, फिर सेवेंटी और अगले का फोर्टी परसेंट देख लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे इसका आपको चालीस प्रतिशत निकाल, डन। अब कितना कितना आएगा वो देखिए, तो 20 का 50 प्रतिशत जब आप देखोगे तो आधा होगा ये, इसका मतलब 20 का 50 कितना आया 10 आ जाएगा। तो ये किसकी बात हो रही है, ये नंबर ऑफ एडल्ट्स की बात हो रही है। तो 10 लोग जो थे एडल्ट थे। इसकी बात करूं तो सात गुना तीन इक्कीस, तो यहां से कितना आएगा 21 आएगा। इसकी बात करूं तो 50 का 40 परसेंट तो कितना आएगा ये, तो आप देखोगे ये 20 आ जाएगा, कितना आएगा 20 आ जाएगा, डन। अब अगर मैं इनकी एवरेज की बात करूं तो आप बोलोगे सर इन तीनों को प्लस करना पड़ेगा, तो प्लस करने पे कितना आएगा देखो 30 और 21 कितने हो गए इक्यावन। तो अगर एवरेज आपको निकालनी है तो आप बोलोगे सर एवरेज है इक्यावन डिवाइडेड बाय कितना थ्री, इन तीनों को ऐड कर लिया बना 51 डिवाइडेड बाय थ्री, थ्री से कैंसिल कितनी बन गई 17। और ये वैल्यू तुम्हें देखो कितनी दे रखी है यहाँ पे 1700 दी हुई है, तो दिस 17 इक्वल्स टू दिस 1700 कितना हो गया ये 100 टाइम्स है। अब पूछा क्या आपसे find the population of B in the November, तो नवंबर में बी की पॉपुलेशन कितनी थी, तो नवंबर में इसके अकॉर्डिंग कितने देखो 30 है, लेकिन हमें पता है ये 100 टाइम्स है, तो इसको भी क्या कर लेना है आपने 100 टाइम्स कर लेना है। कितना आ जाएगा ये 3000 आ जाएगा, 3000 आ जाएगा। और इस प्रश्न का आंसर। बात समझ आई है नहीं? ठीक है, तो आई होप ये चीज आपको क्लियर हुई होगी। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं जरा, अगला प्रश्न क्या है, second question. In question number 2 क्या कह रहे हैं वो, देखिए, in the city C the number of adults in October is 600 less than the November, okay, and the number of adults in December is 200 more than October, okay. तो इसको मैं ऐसे लिख लेता हूँ, देखो यहाँ अक्टूबर लिख लिया, ये नवंबर लिख लिया और यहाँ दिसंबर लिख लिया, ठीक है।
आप समझिए, the number of adults in October is 600 less than November, कि अगर नवंबर के पता चल जाए तो इसके पता चल जाए। नवंबर के कितने मान लिया आपने x, तो इसके कितने आ जाएंगे x माइनस सिक्स हंड्रेड। इतनी बात समझ आती है नहीं? ठीक है, कोई शंका कोई डाउट इसमें? भाई इसके x लिए तो अक्टूबर के कितने हो गए, x माइनस सिक्स हंड्रेड हो गए। डन। अब आगे चलते हैं। The number of adults in December is 200 more than the October, और जो दिसंबर में वो 200 ज्यादा है, देखो किससे, अक्टूबर से। तो अक्टूबर में कितने, x माइनस सिक्स हंड्रेड, तो दिसंबर में कितने आएंगे, तो आप बोलोगे देखो x माइनस सिक्स हंड्रेड प्लस में क्या कर लेते हैं 200, तो इसका मतलब यहाँ कितने बचेंगे x माइनस फोर हंड्रेड। बात समझ आई, कोई दिक्कत कोई शंका? तो आपने इस x के अकॉर्डिंग ये टोटल जो थी एडल्ट पॉपुलेशन इसकी निकाल ली कि इसमें नंबर ऑफ एडल्ट इतने हैं, नवंबर में इतने हैं और दिसंबर में इतने। अब आगे क्या बोलता है, find the total population of C in the November if the total adults in October, November and December in the city C is 9800। देखिए यहाँ पे उसने टोटल तीनों का दिया हुआ है कि अक्टूबर प्लस नवंबर प्लस दिसंबर अगर आप ऐड कर लोगे तो टोटल एडल्ट आपके पास 9800 है। मेरे पास तो ये है ना जी, मेरे पास तीनों के नंबर पता है, x minus six hundred, x plus और साथ में क्या है x माइनस फोर हंड्रेड, तीनों को ऐड कर लो तो x minus six hundred plus x plus x minus four hundred और ये बराबर किसके, ये 9800 के। ये हज़ार बन गया है ना, ये कितना बन गया 1000 बन गया। और जैसी 1000 उधर जाएगा तो ये ऐड हो जाएगा इसमें, तो बनेगा थ्री एक्स इक्वल्स टू, देखो 1000 इसमें ऐड कर लेते हैं तो कितना बनेगा ये 10,800 बन जाएगा। और जैसे ये 10,800 बनेगा तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तो आप इसको जब सॉल्व करोगे तो x आएगा 3600, 3600। कितना बनेगा 3600, 3600 बन गया। तो x की वैल्यू 3600 है। अब बात किसकी कर रहा है, देखो टोटल पॉपुलेशन नवंबर की ही आपको निकालनी है। तो ये जो आपके पास x है नवंबर की तो पॉपुलेशन है, लेकिन ये कौन सी है, ये एडल्ट है। It means आपके पास ये नवंबर की एडल्ट पॉपुलेशन आ गई कितनी, 3600। डन। अब अगर मैं सी सिटी में देखता हूँ, ये सी है, और नवंबर की बात करता हूँ तो आई थिंक रेड वाला नवंबर का था, या उस टेबल को देख लेते हैं। अब टेबल में सी में चलते हैं जरा, ठीक है, एक मिनट पेन चेंज कर लेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए नवंबर की अगर मैं बात करूं तो नवंबर में कितने थे, 40% थे। इसका मतलब जो नंबर ऑफ एडल्ट्स यहाँ पे बात हो रही है, ठीक है, जो नंबर ऑफ एडल्ट्स की यहाँ पे बात हो रही है ये जो 3600 है ये एक्चुअली कितने के बराबर है, ये 40% के बराबर है। यहाँ पे भी आप देख सकते हो सी में यही नवंबर वाला है, ये 40%। तो कहने का मतलब नंबर ऑफ एडल्ट्स तो 40% है, 3600 बन गए। हमें तो निकालना है देखो टोटल पॉपुलेशन, क्या निकालना है, total population of C in the November. C की जो नवंबर में थी वो कितनी थी, तो टोटल कितनी बनेगी, 100% बनेगी। तो 100% कितना आएगा, देखो 3600 डिवाइडेड बाय this 40 into में दिस 100, डन। इससे ये कैंसिल, इससे कट जाएगा, देखो 90 बार 90 गुना में 100 कितना आएगा, 9000। तो 9000 टोटल पॉपुलेशन थी किसकी, सी की, किसमें, नवंबर में। I hope ये चीज़ समझ आई होगी आपको। तो टोटल पॉपुलेशन कितनी आ जाएगी, 9000 यहाँ पे आने वाली, ठीक है जी। तो ये Mains Level Di आपकी आई थी रडार बेस। इसमें मेनली सिर्फ ये आपको रडार को पढ़ना होता है, अगर ये आपने पढ़ लिया तो कोई दिक्कत नहीं है इसमें फिर, ठीक है। चलिए, तो ये लास्ट क्वेश्चन है फिर आज की आपकी क्लास का। तो क्या है इस क्लास में, इस क्वेश्चन में देखिए, in city A the number of adult in October, November and December is 400, 600 and 500 respectively. If 60% of adults are males and 50% of total are females, then find the number of minor females. तो आपको माइनर फीमेल यहाँ पे निकालनी है। अब समझो इस क्वेश्चन को, देखो जरा, ए की बात करूं तो आपके पास परसेंटेज बताया आपको अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर की। अक्टूबर में 40 थी, नवंबर में 60 थी और इसमें 50, 40, 60 और 50 हमने लिख दिया 40, 60 और 50। ये अक्टूबर के एडल्ट हैं, ये नवंबर के एडल्ट हैं टोटल, और ये दिसंबर के एडल्ट हैं टोटल। जबकि क्वेश्चन में इनकी वैल्यू दी हुई है, देखो इसकी वैल्यू दी हुई है 400, अक्टूबर में कितने थे, 400 थे, 40% इक्वल्स टू 400। Now this 60% किसके बराबर है, ये ये 600 के, और वैसे ही 50% किसके बराबर है, ये 500 के। तो अब मुझे यहां से निकालना है, देखो 100%, तो भाई जब 40 400 तो 100 किसके बराबर होगा, 1000। वैसे 60 अगर 600 तो यहां से 100 कितना, ये भी 1000। और यहाँ पे 50% 500 तो यहाँ से भी 100% कितना आ जाएगा, देखो ये भी 1000 आ जाएगा। तो अगर मैं इन तीनों को ऐड कर लूं तो मेरे पास टोटल जो पॉपुलेशन है October plus November plus December total, इसमें एडल्ट और ये सब की बात नहीं कर रहा हूँ, एडल्ट तो ये दे रखे हैं। देखो अगर टोटल एडल्ट की बात करूं तो यहाँ पे निकाल लेते हैं, चलिए टोटल एडल्ट क्या आएंगे, इनको ऐड कर लो तीनों को, छः चार दस और पाँच पंद्रह सौ, और अगर टोटल में तीनों की पॉपुलेशन की बात करो, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, जिसमें एडल्ट प्लस माइनर दोनों होंगे, तो 3000 वो बनने वाले हैं। यहाँ तक बात समझ आ गई, कोई दिक्कत कोई शंका? अब आगे क्या कहता है उसको ध्यान से देखना है, ठीक है। देखिए 60% ऑफ एडल्ट्स आर मेल्स। देखो एडल्ट कितने आपके पास, 1500 हैं, उसका 60%, ये एडल्ट की बात हो रही है यहाँ पे, तो उसका 60%, तो जब आप 60% निकालोगे 900 आएगा, ये नंबर ऑफ मेल्स हैं। तो बाकी जो बच गई होंगी वो फीमेल्स होंगी भी, कितने होंगे वो 600 होंगे। ये बात समझ आ गई। आगे क्या बोलते हैं, 50% ऑफ टोटल आर फीमेल। अब टोटल कितने आपके पास, 3000 है, 3000 का 50, 50% कितना आ गया, ये 1500 आ गया। ये आपके मेल आएंगे और बाकी जो 50 बचे वो क्या आएंगे, वो फीमेल आएंगी टोटल। डन। अब आपसे पूछा क्या है, then find the number of minor female. अब समझिए इस बात को, ये जो 600 हैं ये कौन सी हैं, ये एडल्ट फीमेल है, एडल्ट फीमेल्स। तो अब यहाँ से 1500 टोटल फीमेल हैं, उन 1500 में से अगर आप 600 माइनस कर लो तो कितना बचेगा, 900 बचेगा। और जो 900 आएगा यही क्या है आपके पास, ये नंबर ऑफ माइनर फीमेल्स है। क्या है जी, number of minor females. I hope ये चीज समझ आई है। तो 900 जो आ जाएगा नंबर ऑफ माइनर फीमेल आ जाएगा और ये इस क्वेश्चन का आंसर भी बन जाएगा। डन। तो आई होप आपको ये रडार बेस्ड DI समझ आई होगी और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमें लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, ठीक है। चलिए, थैंक यू वेरी मच।